दोस्तों I am sure आप लोग ने कभी न कभी तो जो GPS speedometer application प्लेस्टोर पर मिलता है बहुत सारे application ऐसे आपको प्लेस्टोर पर मिल जाएगा जो कि आपका GPS location यूज़ करके आपका जो कार का या फिर बाइक का किसी भी medium से आप travel कर रहे हो उसका speed दिखाता है तो यह feature officially Google Map में integrated कर दिया गया है मतलब कि अब अगर आप कहीं पे भी navigate करते हो Google Map से तो आप अपना जो vehicle का speed है वहाँ पे आप देख पाओगे तो इसको कैसे enable करना है कैसे आप यह feature अपने phone पे use कर सकते हो इस वीडियो में वही बताने वाला हूँ तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है कि Google Map का जो latest version है आपको उस पर update कर ले रहा है प्लेश्टोर पर जाके आप simply पहले Google Map को update कर लीजे अगर आपका updated नहीं है then यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ अपने mobile screen पे सबसे पहले तो आप Google Map में जाएए Google Map का जो settings है आपको वहाँ पे जाना है settings पे जाने के बाद यहाँ पे जो navigation settings है उस पे जाना है then नीचे scroll करके आपको पूरा last तक जाना है यहाँ पे आप देख सकते है जो driving option है वहाँ पे एक नया feature introduced किया गया है speedometer इसको आपको enable करना है फिर जाके आप कहीं भी भी navigate करते हैं as a example आप यहाँ पे देख सकते है मेरा यहाँ पे speed आपको show हो रहा होगा तो ऐसे आप इसको मतलब use कर पाएंगे तो काफी cool feature है आपको यह feature कैसा लगा कोई third party application आपको download करने के जरूरत नहीं है google map अलड़ी आपका phone पे रहता है और आप इसको simply ऐसे enable करके देख सकते हैं कूल feature है आपने दोस्तों के साथ इसको जरूर सेयर करना यह वीडियो आपको कैसा लगा मुझे like करके जरूर बताए और चैनल को subscribe करने के लिए आपका बहुत बहुत सुक्रिया